जब भी मैं हरे भरे सहजन की कोमल कोमल पत्तियों को देखती हूँ तो मेरे मन में बस एक ही ख्याल आता है कि जल्दी से जल्दी इन कोमल कोमल पत्तियों की कोई अच्छी सी रेसिपी बनाऊँ, क्योंकि सहजन की पत्तियों में भरपूर मात्रा में प्रोटीन, विटामिन्स और अनेक पोषक तत्व पाए जाते हैं, जो हमारे शरीर के लिए बेहद ही फायदेमंद होता है। प्रोटीन, विटामिन से भरपूर होने के कारण मुझे सहजन की पत्तियाँ बहुत ही ज़्यादा पसंद आती है। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ सहजन की पत्तियों से बनी poori recipe, जो खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। सही तरीके से आप सहजन की पत्तियों की पूरी कैसे बना सकते हैं, वो आज इस वीडियो में मैं बताने वाली हूँ।
हेलो एवरीवन, मैं हूँ प्रतिमा सिंह और मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए विभिन्न पोषक तत्वों से भरपूर आज की इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर कोमल कोमल सहजन की पत्तियों को तोड़कर अच्छे से वॉश कर लिया है। तो अब इन पत्तियों को डंठल से तोड़ लेंगे। इसी तरीके से सभी पत्तियों को तोड़ लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने सभी पत्तियों को तोड़ लिया है। अब इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक कटोरी भर कर के सहजन की कटी हुई पत्तियों को लिया है। तो अब क्या करेंगे कि इन पत्तियों को थोड़ा सा भून लेंगे ताकि इन पत्तियों से कच्चापन खत्म हो जाएगा तो स्वाद भी बहुत अच्छा आएगा। तो सबसे पहले एक कढ़ाई में दो चम्मच तेल डालेंगे। तेल के गर्म होते ही कटी हुई सहजन की पत्तियों को डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और साथ ही इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे और इसे मिक्स करते हुए मीडियम फ्लेम पर एक मिनट के लिए भूनना है। एक मिनट के बाद आप देख सकते हैं सहजन की पत्तियाँ अच्छे से भुन चुकी है। अब इसे एक प्लेट पे निकाल लेंगे और ठंडा होने देंगे। सहजन की पत्तियों को दो मिनट से ज़्यादा नहीं भूनना है, बस पत्तियों से कच्चापन खत्म हो जाए और पत्तियों में अच्छा सा टेस्ट आ जाए। तो अब क्या करेंगे कि एक बर्तन में दो कटोरी गेहूं का आटा लेंगे और आपको इसका मेज़रमेंट ध्यान रखना है कि दो कटोरी गेहूं के आटे में एक कटोरी सहजन की पत्तियों को डालना है। मतलब कि जितना गेहूं का आटा है उससे आधा सहजन की पत्तियों को लेना है। तो अब इसमें भुनी हुई सहजन की पत्तियों को डालें और साथ में आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच अदरक का पेस्ट, आधा चम्मच अजवाइन डालें।
अब इसमें एक कटोरी बेसन डालें। अब इन सभी को एकदम अच्छे से मिक्स कर लें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अच्छे से मिक्स हो चुकी है। तो अब इसमें पानी डाल के एक सॉफ्ट डो तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं डो बन करके तैयार है। अब इसे 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। 10 मिनट के बाद इसे फिर से अच्छे से गूंथ लेंगे। अब इसे छोटी-छोटी लोइयाँ बना लेंगे और पूरी के साइज उतना बेल लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बेल करके तैयार है। तो अब चलते हैं इसे तलने के प्रोसेस में। तो यहाँ पर तेल अच्छे से गर्म हो चुकी है। इसे मैंने पहले ही गर्म होने के लिए रख दिया था। तो अब इस गर्म तेल में पूरी को डालते जाएँगे और जैसे ही पूरी ऊपर आ जाए तब इस पे इस तरीके से गर्म तेल को डालते जाना है और इसे पलट के भी दूसरे साइड से गर्म तेल को इसी तरीके से डालते जाना है, तभी पूरियां फूलेंगी। और जैसे ही दोनों साइड से पूरी में अच्छा सा कलर आ जाए तब इसे निकाल लें और इसी तरीके से सभी पूरियों को तल लें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सहजन की पत्तियों की स्वादिष्ट पूरियाँ बन करके तैयार है। आप इसे एक बार ज़रूर बना के देखिएगा, ये खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। आपको मैं इसे तोड़ करके दिखाती हूँ। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी फूली फूली पूरियाँ बन करके तैयार हुई है। तो आप भी एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।